दोस्तो स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़ी ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के की जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट मॉक्स में जरूर पूछे बड़ी कपर बिहार में 10 जन्वरी से बुजर्गों और हैल्थ वरकर्स को लगेगी वैक्सिन की बुश्टर डोज तैयारी सुरू 17 लाग को होगा फाइदा जहां बिहार में 10 जनवारे से गांबे रोगों से ग्रासित 60 से अधिक उमर के बुजरगों को कोरोना वैक्सिन के बुश्टर डोज दी जाएगी। बड़ी खबर बच्चों का टिकाकरन को लेकर एक जनवारे से कोविन एप पर सुरू होगा रेजिस्ट्रेशन जानिये प्रोसेश जिहां भारत में बच्चों के कोरोना टिकाकरन की तयारया तेज हो गई है। 22 से हो जाएगी। कोविन फ्लेटफॉर्म के प्रमुक डाक्टर आरे स्वर्मा के मुताबिक 15 से 18 वर्स की आयू के बच्चे 1 जनवारे से कोविन एप पर पंजिकरन कर सकेंगे। इसके लिए कोविन एप पर जरूरी बदलाव किये गये है। यहाँ दसवा आइड़ कार्ड जोडा गया है। इससे इस्टूडेंट आइड़ कार्ड नाम दिया गया है। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि हो सकता है कि कुछ बच्चों के पास आधार काड़िया दूसरा कोई पहचान पत्र ना हो अज की सबसे पाली कबर बिहार में आप घर बेटे ही बनवा सकेंगे जाती आए और आवास परमान पत्र जानिये तरीका जहां बिहार अंचल कार्याले में जाती आए आवास परमान पत्र बनवाने को लेकर हो रही भीढ और परिसानी को देखते विए अप रासासन ओलाइन व्यवस्टा पर विसेस बल दे रहा है अब घर बेटे ही जाती आए और आवास परमान पत्र बनाने की सुविधा और उसे निस्पादन कर ओं-लाइन डाउंलोड करने सर्फ पर तिशी स्विदा उप्लब्त करने की यूजना है आपकी आहरन कारे क्लिए की आवएधन करनेके लिए 750 यह अब आवीधन करने के लिए षाले लग और आ rocky और आज आती और आवास परमान पत्र के कॉलम दिये गए हैं जो बनाना है उस पर क्लिक करके 23 ब्योराब को भरे ओलाइन आविदन करने के बाद मॉबाइल पर एक लिंक आएगा जिस पर परमान पत्र बनने के बाद क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं एक परमान पत्र को बनाने में एक सब्ता से 15 दिन का समय लगता है यदि ओनलाइन आविदन करने के बाद समय पर पन्मान पत्र जारी नहीं किया गया तो समधिन अंचल कर्याले से संपर्क करके कर सकते हैं अगर बिहार में ओमिक्रोन की दसत को देखकर 31 दिसमर से 2 जनवरी तक बंद रहेंगे सभी पार्क और उद्यान ग्रिया विबाग ने जारी किया आदेश जी हाँ कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की प्रसार की आसंगा को देखते हुए राज्य सरकार ने 31 दिसमर से 2 जनवरी तक राजी के सभी पार्क और उद्यान को पुर्णत बंद रखने कर देने लिया है मंगलवार की साम ग्रिया भिबाग ने इस समद में आदेश जारी कर दिया है ग्रिय विबाग ने जारी आदेश में कहा है कि ओमिक्रोन संक्रमन के प्रसार और नव वर्स के पूरी सेंदा तक नई साल में होने वाले आयोजनों तता सरवजने की स्थलों पर सम्मावित बेड को रोकने के लिए ये फैसला लिया गया है इस समद में सभी जीलों को दिसा न निरिचक बरती 2021 परिचा की डेट घोसित कर दी है बिप्यसी मवियाई पदो पर भरती के लिए होने वाली परिचक का योजन पांच मार्च 2022 और छे मार्च 2022 को किया जाएगा बिप्यसी मोटर या निरिचक बरती परिचक के लिए आवेदन करने वाले अभियरती आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bihar.nac.in पर जाकर परिचा डेट चेक कर सकते हैं वड़ी खेबर पटना के 24 सेंटरों पर नए साल में नियुसलक लगेगी बिना सुई वाली जाइकोवडी वेक्सीन एनम के ट्रेनिंग हुई पूरी जिहां नए वर्स में पटना के लोगों के सामने क को और विकल्प रहेगा जिनोंने आप तक कोरोना के कोई वेक्सीन नहीं ली है वे यहां नए वेक्सीन ले सकते हैं इसका नाम जाइकोवडी है जिसे भारतिया फार्मा कंपनी जाइडिया स्केंडिला ने बनाया है या पूरी तरह से स्वदेसी है इसकी खास्यात है कि इस इसमें सुई नहीं होगी इसे भी से सरके इंजक्टर की जरिये लगाया जाएगा ऐसे में दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा इसे 18 से अधेक उम्र के लोगों को लगाया जाएगा इसको लेकर पटना में सारे तैयारिया पूरी हो चुकी है डाक्टर और एन-म की इसे लगाया जा सकता है जानकारिक इस जनवरी से पटना में लगने का काम सुरू हो सकता है हलाकि अभी इसके अधिकारिक पुष्ट नहीं हुई है आपके जनकारिक लिए बता दे की जायको डि विक्सिन का तीन डोज लगाए जाएगा पहला डोज लगने के 28 दिन बाद दूसरा डोज लेगेगा और चपनवे दिन बाद तिसरा डोज लगाया जाएगा बड़ी खबर बिहार में स्वेचिक रगदान करने वालों को मिलेगा स्मार्ट डोनर कार्ड जाएगा और उनसे समधित जानकारे भी वेवसाइट पर उबलब रहेगी स्वास्त मंत्री मंगल पाने ने स्मवार को कहा कि राज में आप रगदाताओं के लिए स्वेचिक रगदाता स्मार्ट डोनर कार्ड के वबस्ता कर दी गई है रगदाताओं को इसकी सौप्ट कोपी पंजिकरित इमेल आड़े एवाँ पंजिकरित मॉबाइल पर एक लिंक के मायदम से भेजी जाएगे जिससे रक्त दाता असानी से डाउनलोड कर सकेंगे इसके हाट को भी बिस समादेद रक्त केंदर को बेतरन के लिए राज स्वास्त समितिकी ओर से उबलब्ब्द कराएगे जिससे रक्त केंदर रक्त दाताओं को उबलब्ब्द कराएगे साथ स्वास्त मंत्रे ने कहा कि स्मार्ट डोनर कार्ड में सभी रगदाताओं को एक योनिक परचान संख्या दे जाएगी घृतली बड़ी खषких बिहार की फैक्टरियों में काम करने वाले प्रवासिक कामगारों को मिलेंगी बिस्सकर साल में एक बार उन प्रवासियों को घर आने जाने का किरया मिलेगा इनकी सुरक्सा सुनिश्चित करने के लिए सरकार अलग से एक टॉल फिरी नमबर भी रखेगी स्रम संसादन विभाग ने अंतर राज किया परवासे कामगारों के लिए विबस्ता की है विबाग ने कहा कि अगर नियोकता दूसरी राजों के कामगारों को अपनी फ्यक्टी में रखेंगे तो उने उस रमिक को ट्रेन बस या किसे आने यातरी परिवान मैदम से रोजगार इस्तान से गिरा राज में उनके निवास इस्तान तक आने जाने की यातरा के लिए डिटेल जहां बिहार लोग सिवा आयोग ने सरसटवे सायोक्त सिविल परिच्छा के तहत पदों की सिंख्या एक बार फिर से बढ़ा दिया है इस बार वेकेंसी की सिंख्या में चार पदों का इजापा किया गया है ये पद प्रोवेशन पदादिक कारी ग्रिया विबाग के इस सम्मन में BPSC ने नोटिफिकेसन जारी कर दिया है सरसटवे में पाची विबार पदो की संख्या बढ़ाई गई है अब BPSC सरसटवे में रिक्त पदो की कूल संख्या बढ़कर 700 अंटनबी हो गई है बड़ी खबर बिहार सिक्चा विबाग का एलान सिक्चक के पद पर चैनित अभियर्तियों को 25 फरवरी को दिया जाएगा नियुक्ति पत्र जिया अबिहार में सिक्चक नियोजन से जुड़े अभियर्तियों के लिए बड़ी खबर सामने आ रही है बिहार में प्रारामिक स्कुलों में सिक्चक के पद पर चैनित अभी अर्थियों को 25 फरवरी को एक साथ नियुक्ति पत्र दिया जाएगा आपको बता दे कि बिहार सिक्चा विवाग ने स्वमवार को एलान किया था कि आने वाले वर्स के फरवरी महिने के अंते महपते में चैनित प्रातामिक सिक्चकों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा मताया जारा कि प्रमान पत्रों की जाच के बाद वहाले की प्रक्रिया पूरी की जाए गई साथ है आपको बता दे कि दो दिन पहले सिक्चा विवाग ने सभी जिला सिक्चा पदादीकारियों को निर्देश दिया था कि काउंसिलिंग के बाद अच्यानित अभियरतों कि सेटिपिकेट की जाज फरवारी के तीसरे हफते तक पूरी कर ले इसके बाद बुदवार को भ जिमिदार माने जाएंगे अड़ी कबर नए साल से जेब होगी धिली चपल जोते और कपड़ा खरीदना होगा महंगा खाने के बिल पर भी पड़ेगा असर जिया एक जनवरी 2022 से गूर्स एन सर्विसेज टेक्स में कई बड़े बदलाव होने वाले हैं जिसके बाद कपड का बोतान करने का दायत तो सामिल है फूट वेर और टेक्स्टाइल सेक्टर में इनवर्टेड ड्यूटी स्ट्रेक्चर में करेशन एक जनवरी से लागू होगा जिसमें सभी फूट वेर पर बारा फिजदी जीएश्टी लेगा जबकि कोटन को छोड़कर सभी टेक्स्टा 22 से फास फिजदी टेक्स लेगेगा वहें खाने के बिल पर भी असर पड़ेगा नए बदलाओ के बाद स्विगी और जोमेटो जैसे एक कोमर्स को एक जनवरी से उनके द्वार प्रदान की जाने वाले रेश्टूरेंट सभाव पर जीएश्टी लेगेगा अगली बड़ी खबर सरकारी नोकरी के लिए तैयारी कर रहे अभियर्तियों के लिए खुसकबरी नए साल में इस बिभाग में होगी बहाली जी हाब बिहार में सरकारी नोकरी के चार रखने वाले केंडिडेट के लिए नया साल खुसकबरी लेकर आया है आने वाले नया साल 2022 में बिहार के परियावरन वन एवम जलवाई परवर्तन बिवाग में कूल दो से क्यानुवे पदो पर बहाले की खबर सामने आ रही है आपको बदा दे कि सियम नितिस कुमार के अदाइसा में मंगलवार को पूरी हुई केबिनेट की बैठक में विबाग के ताहत होने वाले इन बहाले के लिए नए पादस रिजित करने के एजन्डे पर मोहर लगा दी गई है बिहार सरकार का नया आदेश इसकुल के नोटिस बोर्ड पर लगीगी टीचर के रंगिन फोटो जहां बिहार के इसकुलों में सिक्चकों की पूरे दिन उपसित सुनिश्चित करने के माकसद से सरकार ने उनकी तस्वीर इसकुल के सुचना पड़ पर लगवाने का फैसला कि लेकर ऊच मायदा में सभी भी दलव की सुचना पड़ पर वहां की सिक्चकों की रंगिन तस्वीर लगेगी तस्वीर के साथ उनके नाम पद नाम और उनका मवाइल नमर भी लिखा होगा ताकि चात्र चात्राव और उनके विभावक अपने सिक्चकों को पहचान कर सके सा बिहार में नए खुल रहे इंजिनिरिंग कोलेजों और पॉले टेकनिक के चात्र चात्रावों के लिए सरकार होस्टल भी उपलब्त कराएगी विज्ञान और प्रोधित की बिघा की मांग पर मवन निर्बान विभाग इसमें आने वाले कर्च का अकलन कर रहा है विभाग प्रमुक राकेश कुमार ने सभी कारेपला का अबियानता को कहा है कि वे इसमें होने वाले खर्च के अनुमानित रासी के बारे में रिपोर्ट वेजे आपको बदा दी कि सरकार हर जिले में इंजिनिरिंग कोलेज और पॉलेटेकनिक संसान खुलने के तयारी में है पॉले वस्ता करने को कहा गया है आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार में बढ़ते वे कोरोना के मामले को देखते वे राज्य सरकार को नाइट कर पूर लगाना चाहिए या नहीं इसका जवाब आप हमें नेचे कॉमेंट करके जरूर बताए